Very warm good morning to everyone. Welcome to jrfadda YouTube platform और मैं हूं आपकी educator Rachna Agarwal. Welcome to the class everyone. आ जाइए सभी लोग। थोड़ा सा जोश ठंडा है हल्का, आप सभी को पता है कि तीन चार दिन से तबीयत थोड़ी ख़राब थी, पर पढ़ाई में आपको रुकावट नहीं आएगी, ये मेरी तरफ से गारंटी है। तो आप सभी लोग बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है या नहीं, और हम लोग जो है आज की क्लास स्टार्ट करेंगे। सभी को good morning. Good morning Rekha, Prachi, Anisha, Archana, Arjit, Sonika, ad आ गया बीच में। <laughs> हाँ, रेखा, नीतू, वैभव, सचिन, आ, Sanchari, Anisha, Niharika, everybody good morning. आ जाइए सभी लोग क्लास में आ जाइए, और सभी लोगों को अपने फ्रेंड्स और जितने भी आपके ग्रुप में लोग हैं सबको बुला लीजिए। अभी तबीयत कैसी है? तबीयत आ, मतलब ऐसा है ना, रिकवरिंग फेज में है, थोड़ा ज़्यादा कमज़ोरी आ गई है, क्योंकि ये वायरल फीवर तो बहुत नॉर्मल होता है, वायरल फीवर होता रहता है। पता नहीं ये वडोदरा में कैसा वायरल फीवर फैला था। इसके सिम्टम्स बिल्कुल सिमिलर थे डेंगू के, डेंगू जैसा था, पूरा पूरा सिर दर्द हो रहा था बहुत ज़्यादा एकदम। डेंगू में अगर आप लोग जानते होंगे तो हेडेक बहुत ज़्यादा होता है, हेडेक हो रहा था और बुखार चढ़ रहा था बार बार। वो एक ऐसे कप कपी वाली बुखार होती है ना, बिल्कुल वैसे उस टाइप से। I don't know, मतलब ऐसा वायरल फीवर मुझे अभी तक कभी नहीं हुआ। मुझे तो पहले लगा शायद डेंगू हो गया है मुझे, बट ब्लड टेस्ट में ऐसा कुछ आया नहीं। और गले गला दर्द, थ्रोट थ्रोट पेन बहुत ज़्यादा सीवियर था, तो लगा है टाइम। देखो अब मंडे से तो और भी ज़्यादा एकदम रेगुलर हो जाएंगे हम लोग, है ना। चलिए क्लास को शुरू करेंगे हम लोग। और मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा मैं तुम लोगों से जुड़ना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बोलोगे मैम कहाँ चले गए यार, तैयारी के टाइम पे साथ छोड़ गए हमारा, तो ऐसा नहीं होगा। आ, इसलिए मैंने सोचा reading comprehension से स्टार्ट करेंगे आज की क्लास हम लोग, ठीक है। तो चलिए सभी लोग आ जाइए क्लास में, हम लोग क्लास को करते हैं शुरू। आ, जो पहली बार जुड़ रहे हैं मेरा बायो देख सकते हैं, और बाकी लोग जो हैं आप सभी को पता है ग्यारह बजे मेरी क्लास होती है paper 1 की। और नेक्स्ट वीक से मे भी कुछ न्यू सीरीज लॉन्च किया जाएगा तुम लोगों के लिए, लेकिन टाइमिंग वही रहेगी paper 1 की मेरी ग्यारह बजे, ठीक है। उसके बाद एजुकेशन के बजे एक बजे, आज एजुकेशन की क्लास नहीं होगी, हम लोग मंडे से स्टार्ट करेंगे। हमारा यूनिट सेवन जो है रह गया था, यूनिट सेवन के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वो हम लोग नेक्स्ट वीक कवर करेंगे, ठीक है। तो एक बजे जो है मंडे टू फ्राइडे मेरे से एजुकेशन पढ़ने के लिए आ जाया करिए, ठीक है। और एटम टू पॉइंट ओ बैच तुम जानते ही हो, हमारे <clears throat> jrfadda का पेड बैच है। इसमें तीन ऑप्शन है तुम्हारे पास, ओनली ए paper 1 भी ले सकते हो, ओनली पेपर टू भी ले सकते हो, सिर्फ एजुकेशन पढ़ना है तो भी you have the option, और अगर कॉम्बिनेशन में लेना है तो भी आपके पास ऑप्शन है। कॉम्बिनेशन लेने से फ़ायदा यही होता है कि टेस्ट सीरीज दोनों पेपर की आपको इसी जो है बैच में मिल जाएगा, हैंडबुक दोनों पेपर के मिल जाएगा और क्रैश कोर्स जो एक महीने पहले लॉन्च होना ही होना है उसमें आपकी एंट्री हो जाएगी। ठीक है, तो एटम 2.0 बैच ये वाला पूरा फुल पैकेज है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा सरप्राइज और आप सबको पता भी है इसके बारे में, वो है jrfadda का फर्स्ट मीटअप हो रहा है दिल्ली में, है ना। इसमें अदिति मैम का जरा फोटोग्राफ देखना, बिल्कुल तुमको बुला रही है कि आओ भाई फर्स्ट मीटअप में, तो है ना सब लोग आ जाना, जितने भी पास के लोग हैं वो तो आना ही आना जो दिल्ली के आसपास रहते हैं, क्योंकि फेस टू फेस तुम लोगों से देखो यार वर्चुअली इंटरेक्ट करते करते मुझे एक साल से ज़्यादा हो गया है। तुम लोगों को देखने की इच्छा है, कई ऐसे लर्नर्स हैं जिनके नाम भी मुझे पता है, पर मैं चाहती हूँ कि तुमसे फेस टू फेस मिलूँ मैं, और आई होप तुम लोग भी चाहते होगे। तो बिल्कुल ट्वेंटी फोर्थ फेब जो है फाइनल डेट है हमारा आ, दिल्ली में, और वेन्यू और टाइमिंग जो है वो तुमको इंटीमेट कर दिया जाएगा। और जो तुम लोग सब जो, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लोग सेलिब्रेशन करने वाले हैं, it's like a jrfadda family से मिलना है, बस ये समझो आप, ठीक है। तो jrfadda से जितने लोग जुड़े हैं सब हम सब मिलना चाहते हैं, जरूर आइएगा ट्वेंटी फोर्थ फेब को दिल्ली में, और वेन्यू और टाइम आपको बता दिया जाएगा। इसके साथ साथ फॉर्म जो है ना, गूगल फॉर्म आपसे शेयर किया गया है, मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर किया है, वो फॉर्म जरूर फिलअप कर लेना अगर आप आना चाह रहे हैं तो, ठीक है। चलिए तो क्लास तो करते हैं शुरू। आज भी reading comprehension के दो पैसेज है और दोनों पैसेज हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो I hope you all are ready for today's class. सभी को बुला लीजिए, बच्चे बहुत कम संख्या में, लगता है पता ही नहीं है क्लास चल रही है। तो तुम लोगों के पास ये पहला पैसेज है इंग्लिश में, मैं साइड में हो जाऊंगी आपके और आप लोग आराम से आंसर करिएगा, ध्यान से देखना। ये कुछ टाइगर रिजर्व के बारे में है, टाइगर रिजर्व के बारे में पैसेज है। मैंने हमेशा बोला है पैसेज के बारे में जानना है तो पहला लाइन एक बार देख लिया करो, टूरिज्म इंडस्ट्री और टाइगर रिजर्व, मतलब इससे कुछ रिलेटेड है आपका पैसेज आज का। इसी तरह से हिंदी में भी टाइगर रिजर्व और पर्यटन उद्योग, इससे मिलता जुलता ये पैसेज है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे आ रहा है, मैं साइड हो जाऊंगी और बाकी लोग बहुत ध्यान से पैसेज को पढ़ने की कोशिश करना, जो क्वेश्चन आपको मिल रहा है वो ढूंढने की कोशिश करना पैसेज में, वो लाइन, जैसे ही वो लाइन मिल जाए रिलेटेड पैराग्राफ पूरा पढ़ लो। ये तुमको मैंने ट्रिक स्टार्टिंग से बताई है। चलो मैं साइड हो गई हूँ और आप लोग आराम से जो है सॉल्व करिए। मैम सब सो रहे हैं, काजल बोल रही है मैम सब सो रहे हैं। Good morning Gurpreet, good morning सभी को। काजल आ जाना भाई, जितने लोगों को आना है सब लोग आ जाना।
हाँ हिंदी में भी दिखा रही हूँ अनीशा, एक सेकेंड बेटा, थोड़ा टाइम दे देते हैं इंग्लिश वालों को, फिर हिंदी में भी दिखाया जाएगा। स्टेटमेंट वन दिया हुआ है, banning commercial tourism will positively impact conservation activities. Statement two है, Panthera tigris tigris is the national animal of India. ठीक है, चलो अब हिंदी वाले भी देखेंगे भाई, ये रहा हिंदी में। वाणिज्यिक पर्यटन पर प्रतिबंध लगाने से संरक्षण गतिविधियों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। कथन दो कह रहा है पैंथेरा टिग्रिस टाइग्रिस टाइग्रिस भारत का राष्ट्रीय पशु है। सभी लोग आंसर दीजिए। हाँ देखो ध्यान से देखना, इसमें अगर तुम नोटिस करोगे तो लास्ट वाला पैराग्राफ यहाँ थोड़ा सा ना एक शब्द छुप गया है, प्रभाव पड़ेगा होगा, यहाँ पड़ेगा आएगा लास्ट में। ध्यान से देखना हिंदी में लास्ट वाला पैराग्राफ देखो, इसमें कोई सवाल नहीं है कि वाणिज्यिक पर्यटन को सख्ती से विनियमित किया जाना चाहिए। हालांकि पूर्ण प्रतिबंध एक बेहद हानिकारक कदम होगा क्योंकि यह संरक्षण, शिक्षा, निगरानी और अन्य संरक्षण गतिविधियों पर नकारात्मक प्रभाव डालेगा। समझ में आया? तो वाणिज्यिक पर्यटन पर अगर तुम प्रतिबंध लगा दोगे तो सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा, नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इसलिए कथन एक जो है वो रॉन्ग है। और हमको वैसे भी पता है कि पैंथेरा टिग्रिस जो होता है ना, ये वैज्ञानिक नाम है बंगाल टाइगर का। और you know Bengal tiger, Bengal का जो बंगाल टाइगर जो है भारतीय, ये हमारा नेशनल एनिमल है, भारतीय, भारत का राष्ट्रीय पशु है। बचपन से पढ़ते आ रहे हो यार, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। तो कथन दो बिल्कुल सही है। ठीक है, इसी तरह से इंग्लिश में भी देख लो।
Banning commercial tourism will positively impact, no. Last paragraph में तुमको आंसर मिल जाएगा that it actually negatively impact the conservation, education, monitoring and other conservation activities. अगर बैन कर दोगे, कंप्लीट बैन कर दोगे कमर्शियल टूरिज्म पे तो प्रॉब्लम आएगी, है ना। तो statement 1 is false and statement 2 is true. Panthera tigris tigris जो है साइंटिफिक नेम है बंगाल टाइगर का, and Bengal tiger is the national animal of India, ठीक है। तो fourth is the answer. Very good, सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। Yes, so fourth is the answer. चलिए सेकंड क्वेश्चन पे आ जाइए। Tigers are kept in reserves for the following reason. अब रीजन तुमको बताना है, यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है। टाइगर को रिजर्व में क्यों रखा जा रहा है? बहुत सिंपल है यार, कुछ सोचना ही नहीं है, ऐसे ही समझ में आ जाएगा। अरिजीत, तुमने भी मिस किया और मैंने भी तुम लोगों को मिस किया, लेकिन क्या करें, वायरल फीवर इतना ज्यादा था कि क्लास लेने की हिम्मत नहीं थी। बट अब नेक्स्ट वीक से बिल्कुल मिस करने का मौका नहीं दूँगी। <laughs> ठीक है, रेगुलर हमारी पढ़ाई होगी और क्लासेस रेगुलर अटेंड करना है तुम लोगों को। अभी मंजू ठीक है, थोड़ी कमजोरी है बस। चलो ओके, अब इंग्लिश वालों ने देख लिया है, हिंदी पे चलते हैं। एक मिनट हो गया है अभी। इसका है ना, इसका आंसर तुम बिना पढ़े भी दे सकते हो, बहुत सिंपल है। चलो हिंदी पे आ जाते हैं। अरे यार ये हिंदी वालों को ना मुझसे गड़बड़ हो गया है। चलो कोई नहीं, तुम लोग को यहाँ पे वैसे भी आंसर मिल जाएगा इस तरफ, लास्ट पैराग्राफ की जरूरत नहीं है, यहाँ पे भी मिल जाएगा आंसर।
बहुत सिंपल है। देखो यार, कुछ सोचना क्या है इसमें, तुमको बाघों को अगर रिजर्व में रखना है तो कृषि मूल्य से कुछ लेना देना है क्या इसका? एग्रीकल्चरल वैल्यू तो बढ़ती वैसे ही नहीं है, क्यों बढ़ती है? अ, क्या बढ़ती है? औषधीय वैल्यू बढ़ती है क्या? नहीं बढ़ती। यहाँ पे कुछ एक लाइन दिख रहा होगा तो अरे यार एक सेकेंड, ये पेन को क्या हो रहा है, आई एम सो सॉरी, है ना। यहाँ पे तुमको एक लाइन दिख रहा होगा, इस वाले पैराग्राफ में तो ये है भी नहीं। बाघों को उनके वैज्ञानिक, आर्थिक, सौंदर्य, सांस्कृतिक और पारिस्थितिक मूल्यों के लिए रिजर्व में रखा जाता है। खत्म, यहीं पे आंसर मिल गया, पारिस्थितिक, सांस्कृतिक, सौंदर्यात्मक मूल्य। ठीक है, तो A B D is the answer, यहीं पे मिल गया answer. Tigers are maintained in reserves for their scientific, economic, aesthetic, cultural and ecological values as and they are kept as national heritage for the education and enjoyment of the people. Agriculture को हटा दो, मेडिसिनल को हटा दो, the answer is A, B and D. ठीक है, चलो, so you got the answer. अब आ जाओ थर्ड पे। Tiger tourism has uh, become a problem in recent years because, क्यों प्रॉब्लम हो गई है? टाइगर टूरिज्म आजकल एक प्रॉब्लम बन गई है कुछ सालों से। What is the reason? मतलब इतना इजी पैसेज आया था कि इसको तुम तीन मिनट में बना के रख सकते हो। अगर प्रैक्टिस तुम्हारी अच्छी रहेगी, तीन मिनट में ये पैसेज जो है तुमसे बन जाएँगे। जल्दी जल्दी आंसर करो। देखो टाइगर टूरिज्म कहाँ दिख रहा है तुमको? Tiger tourism has become a problem. आ जाओ हिंदी वाले आ जाओ। हाल के वर्षों में बाघ पर्यटन एक समस्या बन गया है, क्योंकि, क्यों बन गया है समस्या? यस, वेरी गुड, हमको पहले ही लाइन में समझ में आ गया कि लेकिन हाल के वर्षों में अवैध शिकार के कारण बाघों की हत्या में तेजी से वृद्धि हो रही है। सो बाघों का अवैध शिकार जो है, द इलीगल पोचिंग बोलते हैं इंग्लिश में, इलीगल पोचिंग ऑफ टाइगर्स, ये तो सब जगह है। राइनो का भी तुम्हें पता है, वन हॉर्न जो राइनो है, जो एंडेंजर्ड स्पीसीज है, उसको भी तो इंडेंजर्ड हो गए हैं, प्रॉब्लम हो गई है, लोग जो है इलीगल पोचिंग करने लग गए हैं, मारने लग गए हैं, पता ही है हमको। तो what is the answer? Fourth is the answer. Very good. चलो फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाओ। Solution to the problem of wildlife crimes can be found by, क्या सोल्यूशन है?
वाइल्ड लाइफ क्राइम्स जो हो रहे हैं उसका क्या सॉल्यूशन है? सही करके गलत नहीं करना काजल, गलत करना बहुत बड़ा पाप है भाई। रीडिंग पैसेज में गलत होना बहुत बड़ा पाप है। पांच क्वेश्चन तुम्हारे सही होने हैं paper 1 में। अब देखो इस क्वेश्चन का आंसर तुमको डायरेक्टली नहीं मिलेगा, लेकिन तुमको पैसेज पढ़ने से एक चीज समझ में आ गया है कि आपको क्या करना है, क्या सॉल्यूशन होगा। चलो हिंदी में आ जाओ। वन्य जीवन अपराधों की समस्या का समाधान निम्न द्वारा पाया जा सकता है। देखो तुमको मैंने इस पूरे पैसेज में ये पढ़ लिया तुम लोगों ने कि कंप्लीटली बैन आप नहीं कर सकते हैं, है ना। टूरिज्म को जो टाइगर रिजर्व्स देखने आ रहे हैं पर्यटक, उनको कंप्लीटली बैन नहीं कर सकते, क्योंकि हमको हमने पहले ही क्वेश्चन में पढ़ लिया था कि कंप्लीटली बैन करने से नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, है ना, सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा, नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। तो हमको प्रतिबंध वाला जो भी स्टेटमेंट है वो तो चुनना ही नहीं है। प्रतिबंध यहाँ पे भी लिखा है हटा दो, प्रतिबंध यहाँ पे भी लिखा है हटा दो। हमें चुनना है विनियमित करना, यानी आप स्ट्रिक्टली रेगुलेट अगर कर लेते हैं तो इन सब का सोल्यूशन निकल जाएगा। समझ में आ गया? तो कंप्लीटली बैन वाले सारे चीजें हटा दो। Regulating commercial tourism is the solution to the problem of wildlife crimes. अगर गवर्नमेंट स्ट्रिक्टली रेगुलेट करती है तो ये सब क्राइम्स होंगे नहीं, टूरिज्म भी चलता रहेगा और इलीगल पोचिंग भी नहीं होगी। ठीक है, समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। तो yes, the correct answer is third, regulating commercial tourism. आ जाओ फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन है, बहुत इजी है ये भी। A protected area for animals, plants etcetera is called. मतलब अभी तुम इतने टाइम से यही पढ़ रहे हो, क्या बोलेंगे इसको बताओ?
जल्दी फटाफट। A protected area for animals, plants etcetera is called. क्या बोलते हैं, इतना टाइम क्यों लगा रहे हो तुम लोग? अभी पूरा तो पढ़ रहे हैं हम लोग, यही इसी के बारे में तो पढ़ रहे हैं। जानवरों, पौधों आदि के लिए संरक्षित क्षेत्र क्या कहलाता है? यस, वेरी गुड, रिजर्व कहलाता है मैम, कुछ नहीं है, सिंपल टाइगर रिजर्व, हमने रिजर्व देख ही लिया, ठीक है। तो यस, देखो पांच क्वेश्चन कितनी जल्दी हो गया, कितनी जल्दी। इसको स्पीड बढ़ाओ, मतलब अगर तुम्हारा रीडिंग पैसेज ये इतना इजी दे रहे हैं तो ये तुम्हारा तीन मिनट में हो जाना चाहिए, और सारे के सारे five out of five question सही, यानी कि ten out of ten marks in reading passage. Reading comprehension में दस नंबर आ गए, मतलब बहुत सही है। क्योंकि देखो ये इतना इजी पैसेज है कि यहाँ पे अगर एक भी गलत होता है तो तुम मान लो जेआरएफ के रेस से तुम बाहर हो चुके हो। अगर एक भी सिली मिस्टेक करते हो या टाइम की कमी होने के कारण अगर तुम्हारा क्वेश्चन नहीं छूट रहा है तुम्हारा, मतलब जेआरएफ के रेस से बाहर हो रहे हो, इतना इजी क्वेश्चन भी अगर गलत हो रहा है तो। इसलिए मैंने बार बार बोला है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पहले अटेम्प्ट करना paper 1 में, ठीक है। चलो अब हम लोग दूसरे पैसेज पे आते हैं। ये बहुत बढ़िया पैसेज है, ये ध्यान से देखो, कुछ चंद्रयान थ्री दिख रहा होगा तुमको। चंद्रयान थ्री की जो लैंडिंग हुई थी अभी फिलहाल में, उसी के बारे में ये पैसेज है, बहुत बढ़िया पैसेज है। आ, ये इंग्लिश में, ये रहा हिंदी में, और अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन पे, ठीक है। आराम से पढ़ना, मैं टाइम दे रही हूँ, बहुत बढ़िया है, पैसेज पढ़ने में भी मजा आएगा। चलो, दो स्टेटमेंट दिया हुआ है। Chandrayaan three success was a result of years of scientific efforts. Statement two, Russia's Luna 25 landed on the moon minutes after Chandrayaan 3. अगर तुमको ऐसे भी पता होगा ना फैक्ट, तो इस क्वेश्चन को तुम ऐसे ही बना लोगे। चंद्रयान थ्री के बारे में जब लॉन्च हुआ था, तुम्हें पता है हमारा जो लैंडर जब लैंड हुआ था, तो वो टाइम के बारे में अगर पूरी जानकारी तुमको होगी तो ये पूरे पैसेज तुम मिनटों में बना लोगे। चलो बनाओ। भावना, ये कौन से वाले एग्जाम का था? देखो ये चंद्रयान वाला तो कॉमर्स वाले शिफ्ट का था, और जो अभी टाइगर रिजर्व वाला किया है वो शायद कोई सोशल मेडिसिन वाला है, सोशल मेडिसिन जो है अपना सब्जेक्ट, उसके शिफ्ट में आया था ये। ध्यान से करना अरिजीत, वैभव, ध्यान से करो, ध्यान से करो, बार बार बोल रही हूँ, जल्दबाजी मत मचाओ।
सब एक दूसरे का देखकर आंसर कर रहे हो, इतना इजी क्वेश्चन। चलो हिंदी में देखो, चंद्रयान थ्री की सफलता वर्षों के वैज्ञानिक प्रयासों का परिणाम थी। चंद्रयान थ्री के कुछ मिनट बाद रूस का लूना 25 चंद्रमा पर उतरा। अरे यार तुमको कोई भूल गए हो क्या तुम लोग? याद है तुमको कि हमारा चंद्रयान थ्री क्यों, क्यों इतना ज्यादा हमारे लिए बहुत ज्यादा ऐतिहासिक क्षण था? क्योंकि उस रूस के कुछ ही दिनों बाद ये आया था। रूस का जो लूना 25 था वो दुर्घटना, दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। समझ में आया? नहीं नहीं, क्या है, कौन है? सुजय, सुजय जी, ये अलग नहीं होता, हिंदी का पैसेज सेम ही होता है, ट्रांसलेटेड होता है बस। हाँ, एक सही है और एक गलत है। चंद्रयान थ्री की सफलता बिल्कुल वैज्ञानिक प्रयासों का परिणाम है, पर चंद्रयान थ्री के कुछ मिनट बाद थोड़ी ना रूस का लूना 25 चंद्रमा पर उतरा था। ये तो क्रैश हो गया था बहुत देर पहले, और इसलिए डर लगा था लोगों को कि यार इनका, जबकि रूस का इतने, अ, महान देश का जो है उनका लूना 25 क्रैश कर गया तो हमारे, हमारे, अ, चंद्रयान का क्या होगा, यही तो डर था सबको। भूल जाते हो तुम लोग। सो, कथन एक सत्य है और कथन दो जो है वो गलत है, ठीक है। Statement one is true but statement two is false. हाँ, शुभम ने बोला लूना फुस हो गया था, बिल्कुल फुस हो गया था, तो statement two is false. Okay, ध्यान से रखना। और, और पता है लूना 25 का कॉस्ट कितना था? 200 मिलियन डॉलर का, और हमारा कितना था? 75 मिलियन डॉलर। सिर्फ 75 मिलियन डॉलर का हमारा चंद्रयान थ्री जो है आराम से लैंड कर गया था। भाई जय वैज्ञानिकों, इसको बोलते हैं हमारे देश के वैज्ञानिक जो है, ठीक है। चलो, तो कथन एक सत्य है और कथन दो जो है वो गलत है। चलो आ जाओ सेकंड क्वेश्चन पे आ जाओ आप। India became the first country in the world to, क्या भैया इंडिया किसमें पहला कंट्री बना है?
देखो यहाँ लिखा है ना, the watershed movement came mere days after Russia, a space veteran, crashed its mooncraft while attempting to reach the same territory जहां हम पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, वहां उनका लूना 25 क्रैश कर गया था कुछ ही दिन पहले। चलो बताओ भाई। यस, वेरी गुड, हिंदी में भी देख लो, भारत दुनिया का पहला देश बन गया। ऐसे ही तुमको पता होगा कि हम लोग पहले देश बन गए चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास। अरे यार ये पता नहीं हिंदी में क्या लिखा है, के पास भूमि लिखा हुआ है, मतलब मैं बोलूं तो लैंड होना चाहिए, है ना। आप जो है पहले कंट्री बन गए जो साउथ पोल, मून के जो साउथ पोल है वहां हमने लैंड किया है। एक फैक्ट की तरह भी तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है। We are the first country, मतलब इतने बड़े-बड़े देशों को हमने मात दे दिया। साउथ पोल में तुमको बता दूं मैं कि मून में जो साउथ पोल है, मून का जो साउथ पोल है वो दिखता भी नहीं है। यही तो खासियत थी, यही, क्योंकि उनको अंदाजा लगाना था। जितने भी एस्ट्रोनॉट्स होते हैं या जो, जो पूरे वैज्ञानिक थे इसरो के, इनको अंदाजा लगाना होता है वहां पे लैंड कराना। ये पोर्शन ज्यादातर अंधेरे में रहता है मून का, ठीक है, साउथ पोल। तो इस पे लैंड करने वाला हम जो है पहले कंट्री थे, तो ये तुम्हें पता होना चाहिए। ओके, तो तुम्हें पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, यू शुड नो दिस। चल नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Which of the following represents the estimated cost of building Chandrayaan 3? मतलब अभी हम लोगों ने देखा चंद्रयान 3 को बनने में कितना लगा था, कितनी लागत लगी थी, कितनी लागत लगी थी। निम्नलिखित में से कौन चंद्रयान 3 के निर्माण की अनुमानित लागत को दर्शाता है? यस, अभी हम लोगों ने देखा कि 75 मिलियन डॉलर जो है हमें लगा था। 75 मिलियन की अनुमानित बजट पर चंद्रयान 3 को न केवल पिछड़े अमेरिकी चंद्र मिशनों की लागत के, के एक अंश पर बनाया गया था।
यहाँ तक कि जो उसकी ब्लॉकबस्टर मूवी आई थी ना ओपनहाइमर और बारबी, उससे भी कम थी भाई, समझ लो। उनकी हॉलीवुड मूवी जितनी लग, जितना लगता है ना हॉलीवुड मूवी को बनाने में, ओपनहाइमर अगर तुमने देखी होगी तो देखी, अगर नहीं है कभी तो टाइम मिले तो देख लेना, ठीक है। ओपनहाइमर जो थे वो न्यूक्लियर जो बॉम्ब बना था ना उसके जन्मदाता है ओपनहाइमर, ठीक है। तो इस पे मूवी बनी थी, तो इसको जितना लगा था ना बनने में पैसा, उससे भी कम में जो है हमारा चंद्रयान थ्री सेवेंटी फाइव मिलियन डॉलर में बन गया है, ठीक है। तो आंसर इज 75 मिलियन डॉलर। चलो फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाओ। अब फोर्थ क्वेश्चन का मैं पैसेज नहीं बता रही हूँ, खुद से समझ के बताओ। The success of India's moon mission is significant. Why it is significant? Because अंदाज से बनाओ, क्योंकि अब तुमने पैसेज समझ लिया है किसके बारे में पैसेज था। देखो बेटा, अब आजकल जो है ना आरसी में एक और चीज आ रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात, बहुत ध्यान से सुनना। मैं थोड़ा स्क्रीन कैमरे के सामने आ जाती हूँ कि अब ये लोग क्या कर रहे हैं, एक ट्रेंड चेंज कर रहे हैं। आरसी छोटा सा देंगे तुमको, और जो क्वेश्चंस होंगे ना वो क्वेश्चन तुमको डायरेक्टली उसका आंसर पैसेज में नहीं मिलेगा। पैसेज को पढ़ने के बाद जो तुमको समझ में आता है उस बेस में उस क्वेश्चन का आंसर करना है। अब ऐसा ट्रेंड आ गया है, ठीक है, तो मे बी ऐसा हो सकता है कि जून के एग्जाम में तुमको जो पैसेज मिले उसका डायरेक्टली आंसर, उस क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन का डायरेक्टली आंसर तुमको पैसेज के अंदर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो पैसेज को अच्छे से समझ लो और समझ कर क्वेश्चन का आंसर देना है। तो रेडी रहो एस टाइप के क्वेश्चन के लिए। चलो बताओ, the success of India's moon mission is significant, क्यों सिग्निफिकेंट है? भारत के चंद्र मिशन की सफलता इसलिए महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है बताइए। अच्छा एक बात बताओ, भारत को विनिर्माण केंद्र बनाएगा क्या? चंद्र मिशन से मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा? चंद्र चंद्रयान का मिशन या चंद्र मिशन या जो हम आ, जितने भी स्पेस मिशंस करते हैं उससे विनिर्माण केंद्र का क्या कोई रिश्ता है? कोई भी रिश्ता नहीं है, हटा दो इसको। बाकी इसने भारत को दुनिया की अग्रणी अंतरिक्ष शक्तियों में से एक बना दिया, बिल्कुल सही है। इसने भारत के अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए नए रास्ते खोल दिए, बिल्कुल सही है। इसने अंतरिक्ष अन्वेषण और वाणिज्य के आकर्षक बाजार में नए रास्ते खोले हैं, ये भी सही है। देखो, it will make India a manufacturing hub, no. It has made India one of the world's foremost space power, बिल्कुल सही है। Open new avenues for India space exploration, India अब नए नए रास्ते जो है, मतलब इतना बड़ा काम किया है तो समझ रहे हो ना, लोग पैसे भी लगाएंगे अब इंडिया स्पेस मिशन पे। बड़े बड़े जो आ, आ, ये इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं वो पैसे भी लगाएंगे इसरो में कि भैया हमारा पैसा दो गुना तीन गुना हो जाएगा, पता नहीं हम क्या ढूंढ के ले आए स्पेस से, है ना, कौन सा ऐसा एलिमेंट ढूंढ के ले आए कि पूरे अर्थ का जो है तकदीर ही बदल जाए, मून पे भी हमें कुछ ऐसा मिल जाए, समझ में आ रहा है। तो it has open new avenues, it has open new vistas in the lucrative market of space exploration and commerce. सब सही है, B C D is correct, A नहीं होगा बस। आ गया समझ में? ओके चलो लास्ट क्वेश्चन करते हैं। Yes, so this is the correct answer. Fifth question, last question है, बहुत इजी है। अब इसके लिए मैं हटने वाली नहीं हूं, तुम लोगों ने पैसेज पढ़ लिया है, समझ के बताओ। The words India is on the moon were spoken by, कहीं देखा था तुमने पैसेज में? पैसेज तुमको दिख रहा होगा लेकिन अब मैं हटूंगी नहीं स्क्रीन से, बताओ किसने बोला था India is on the moon? Yes, और ना ये सब चीजें याद रखना, ये जो शब्द बोले गए हैं ना, जैसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने क्या बोला था, that this is a victory cry of a new India. ये सब शब्दों को, ये जो ये जो स्टेटमेंट्स होते हैं ना, इसको याद कर लो, क्योंकि ये ऐतिहासिक क्षण होते हैं और इसमें जो वो वर्ड्स बोल दिए जाते हैं ना, कई बार तुम जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यस, और हिंदी में भी देख लो यार, भारत चांद पर है शब्द किसके द्वारा बोले गए थे? Yes, very good very good. किसने कहा था? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के प्रमुख एस सोमनाथ जी ने ये बात बोली थी, यानी कि इसरो के प्रमुख ने बोली थी, ठीक है, the chief of ISRO. That's it, खत्म। हमारा तो आज का पैसेज ही हो गया ओवर।
The chief of ISRO. कितनी जल्दी हमने खत्म किया, जबकि मैं तुमको टाइम इतना दे रही हूँ। बस इसी तरह से आरसी की प्रैक्टिस करते रहो। जल्दी ही हमारा जो है और एक दो बार करने पर दिसंबर का आ, सारे आरसीज हम लगा चुके होंगे, ठीक है, क्योंकि दो दो आरसी ले रही हूँ ना मैं, ज्यादा शिफ्ट में तो इस बार एग्जाम हुए भी नहीं है दिसंबर के, तो ज्यादातर दिसंबर के सारे आरसीज जो है दो दो और तीन बार में खत्म हो जाएंगे। उसके बाद मैं जून के आरसी और फरवरी के आरसीज करवाऊंगी। इसके बाद जो है मैं कोशिश करूंगी कि बैंक के एग्जाम्स जो होते हैं या ऐसे एग्जाम्स जहां पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन थोड़े टफ पूछे जाते हैं, थोड़े टफ पूछे जाते हैं, वो भी लेकर आऊंगी मैं। तो हर Saturday, every Saturday I made this, अब ये कंपलसरी रहेगा कि एवरी सैटरडे 11 AM जिसको भी आरसी की प्रैक्टिस ऑनलाइन करनी है आ जाएंगे 11 बजे लाइव, ठीक है, एवरी सैटरडे। बाकी मंडे टू फ्राइडे हमारी 11 बजे क्लास तो है ही, उसमें हम लोग people development, environment, teaching aptitude, communication, Indian logic, ये सारी चीजें कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये एग्जाम तक तो हमारा यही रहने वाला है, कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं होगा इसमें। और बाकी एजुकेशन वाले मंडे टू फ्राइडे 1 बजे आ जाएंगे, ठीक है। चलो, thank you so much. Hard वाला अर्चना, अब बेटा जो ये तुमको इजी लग रहा है, मैं क्या करूं, दिसंबर में इजी आया था, हम क्या कर सकते हैं, तो दिसंबर का पहले खत्म कर लेते हैं, उसके बाद दूसरे दूसरे जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आरसीज करेंगे। ओके, लास्ट में बिल्कुल अदिति मैम के स्टाइल में jrfadda का फर्स्ट मीटअप है दिल्ली, चलो दिल्ली 24 फरवरी को सारे के सारे आ जाना। मैं सबका चेहरा देखना चाहती हूँ, तुम लोगों को बोलना है मैम मैं मंजू हूँ, मैं अनीशा हूँ, मैं पसांग हूँ, पसांग तुमको भी आना है, सचिन को भी आना है, सबको आना, जिन जिन का नाम मैं जानती हूँ ना, अर्जीत है, मैं तो नाम, अगर मैं नाम नहीं लग जाऊँ तो तुमको आना ही पड़ेगा। ट्वेंटी फोर्थ फेब को आएंगे सभी के सभी दिल्ली, ठीक है। चलो okay, so thank you so much Neetu, Neetu, Vaibhav, सभी लोग आएंगे। ओके वैभव, एजुकेशन की क्लास बेटा आज नहीं, मैं थोड़ा रेस्ट करना चाह रही हूँ, मंडे से हम लोग 1 बजे स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, मंडे से 1 बजे स्टार्ट हो जाएगा एजुकेशन की class. So thank you so much everyone and all the best for your preparation. Tata, bye bye, take care everyone, bye bye.